दोस्तों, कुछ दिनों से ये माउस ठीक से काम नहीं कर रहा था। इसके लेफ़्ट क्लिक में प्रॉब्लम है और इसको जब प्रेस करते हैं तो ये ठीक से प्रेस नहीं होता। लेफ़्ट क्लिक को ज़्यादा यूज़ करने की वजह से इसमें प्रॉब्लम आ गई है। आज हम इसको ओपन करके चेक करेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसके बटन को ही ओपन करके देखेंगे। अगर बटन सही हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो इसको डी सोल्डर करके इसका बटन ही ओपन करके निकालेंगे और इसमें दूसरा बटन रिप्लेस करेंगे। चलिए दोस्तों, इसको ओपन करते हैं और उसको चेक करते हैं इसके बटन को, और जो भी इसमें प्रॉब्लम्स होगी इसको देखते हैं। तो इसमें सिर्फ एक ही नट है, इसको हम इस तरीके से ओपन कर लेते हैं। इस स्लिप को हम फिर से लगा देते हैं ताकि कोई डस्ट वगैरह इसमें दोबारा ना आए। तो हम इसको बहुत ध्यान से ओपन करते हैं और ये ओपन हो गया। तो ये कुछ सिस्टम होता है हमारे माउस के अंदर। ये यहाँ पे एक सीमॉस कैमरा होता है, इसकी हेल्प से ये सरफेस को ट्रेस करता है और माउस के पॉइंटर को लेफ़्ट राइट को मूव करता है। ये हमारा स्क्रॉलर है जिसकी मदद से हम विंडोज़ में स्क्रॉल कर पाते हैं। और यहाँ पे इसके लिए क्लिक का बटन दे रखा है जिससे हम ओके कर सकते हैं। ये हमारा राइट बटन है और ये हमारा लेफ़्ट बटन है। तो इस बटन में हमारी प्रॉब्लम है, इसको हम खोलेंगे और फिर इसमें जो भी प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले इसकी बैटरी को हम निकाल लेते हैं। ये हमने इसकी बैटरी को निकाला और इसके बाद इसकी एक क्लिप को यहाँ से उठाया। यहाँ पे हिंजेस दे रखे हैं, इन हिंजेस को इस बोर्ड को आगे की तरफ करके इसको ऊपर कर लेना है और ये जैसे ही ऊपर आ जाएगा तो यहाँ से आप इसको उठा सकते हो इस तरीके से, ये अलग हो जाएगा। अब हमको बाकी चीज़ों को साइड रख देना है और इस बटन को ओपन करना है। कैसे ओपन करना है ये मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो क्लिप है, इसको आपको इस ट्वीज़र की मदद से ओपन करना है इस तरीके से। ये ईज़िली ओपन हो जाएगा, आप ट्वीज़र का इस्तेमाल करिएगा। यहाँ पे इसके शार्प पॉइंट होते हैं, इसकी मदद से ये ईज़िली ओपन हो जाएगा। इसको बहुत ही आसानी से ओपन किया जा सकता है, लेकिन बहुत ध्यान से ओपन करना, नहीं तो ये डैमेज हो सकता है। तो मैं इसको जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, मैंने इसको ओपन कर लिया है।
ये इसका कवर है और ये इसका वाइट कलर का बटन है। अब आप यहाँ पे देखोगे इस बटन में कार्बन सा है, ब्लैक ब्लैक सा हो गया है, तो ये इसमें कार्बन जमा हो रखा है। अगर आप इसको ठीक से देख पा रहे हो, इस कार्बन को हमको क्लीन करना है। तो पहले इस प्लेट को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, इस कार्बन की वजह से हमारा जो माउस क्लिक है वो ठीक से नहीं हो पा रहा था। अक्सर इस बटन में कार्बन आ जाता है, इस वजह से ये बटन काम नहीं करते। इस कार्बन को साफ़ करने के बाद ये जो बटन है ठीक से काम करने लग जाएगा। तो चलिए इस कार्बन को अब क्लीन कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस मेटल की प्लेट को यहाँ से निकाल लेते हैं और उसको बहुत ध्यान से निकालिएगा, नहीं तो ये बटन टूट भी सकता है। इस चीज़ को मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखोगे तो इसमें डिफरेंस नज़र आएगा। इसे कलर का डिफरेंस आप देख सकते हो। यहाँ पे ब्लैक है यानी कार्बन है और यहाँ पे एकदम क्लीन है। तो इसको भी हम क्लीन कर लेते हैं। इसके बाद ये हमारा बटन सही से काम करने लग जाएगा। इसके पीछे भी आप देख सकते हो, तो यहाँ पे भी कार्बन है, तो इसको जल्दी से क्लीन कर लेते हैं। तो हम इसी से इसको क्लीन करने की कोशिश करेंगे। ध्यान रहे दोस्तों, ये बहुत ही पतली सी प्लेट है और ये बहुत जल्दी टूट भी सकती है। अगर इस पर ज़्यादा फोर्स दिया तो ये टूट सकता है। तो हम इसी से इसको क्लीन करने की कोशिश कर रहे हैं और ये बहुत ज़्यादा इसमें कार्बन है, ईज़िली तो नहीं जाएगा, लेकिन इसको क्लीन तो कर ही लेंगे। अभी ये क्लीन नहीं हुआ, मैं इसको पहले क्लीन कर लेता हूँ, फिर आपको मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों, मैं इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको क्लीन करने की कोशिश करूँगा।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसको काफ़ी हद तक मैंने इसको क्लीन कर लिया है, लेकिन अभी भी इसमें कुछ कार्बन बाकी है, लेकिन ये काम करेगा। यहाँ पे आप ये पॉइंटर अगर आपको नोटिस कर रहे हो तो ये जो पॉइंटर है यहाँ पे मैंने बस इसको ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन करने की कोशिश की है। इसके बैक में भी ये पॉइंटर आपको दिखेगा, यही जो पॉइंटर हैं जो कॉन्टैक्ट बनाते हैं, तो मैंने इन्हीं को ही ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन करने की कोशिश की है, बाकी मैंने कोई और छेड़खानी इसमें नहीं की। तो अब चलिए इसको टेस्ट करते हैं, इसको वापस लगा के फिर देखते हैं कि कैसे ये काम करता है। इन कॉन्टैक्ट के बीच में इस इस प्लेट को यहाँ पे फिर से लगा देना है, जैसे ये लगा था पहले वैसे इसको लगा देना है। तो दोस्तों ये थोड़ा बारीक काम है, तो बहुत ध्यानपूर्वक इसको करना है, जल्दबाजी इसमें नहीं करनी है, नहीं तो ये पूरा का पूरा माउस ही ख़राब हो सकता है। तो इस तरीके से मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया है और अब इसके कैप को भी लगा देते हैं। इससे पहले यहाँ पर एक ये प्लास्टिक का जो बटन है जो यहाँ से निकला था, तो हम इसको पहले इसमें यहाँ पे लगा देते हैं। तो इसको इस तरीके से पकड़ना है और इसको इसके जगह पे इसका लगा देना है। और इसके बाद आपको ये चेक करना है कि ये किस तरफ लगेगा। आप ये देख रहे हो यहाँ पे स्पेस में थोड़ा डिफरेंस है, तो हमको यहाँ पे इस तरीके से लगाना है कि ये सही जगह पे बैठे। तो ये आपको निकालते समय, इस कैप को निकालते समय ही नोटिस कर लेना है कि ये किस डायरेक्शन में लगा था। तो मुझे याद है कि ये इस डायरेक्शन में ही लगा था, तो मैं इसको उसी डायरेक्शन में इसको लगा रहा हूँ। तो उसको ध्यान से देना और यहाँ पे क्लिक की आवाज़ के साथ ये इसी में फिट हो गया है। और यहाँ पे मैं इसको प्रेस करके एक बार चेक कर लूँगा, थोड़ा सा डिफरेंस आ गया है साउंड में कि यहाँ पे थोड़ा सा क्लिक की आवाज़ आ रही है, लेकिन यहाँ पे क्लिक की आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए चेक करके देखते हैं कि ये काम करेगा कि नहीं करेगा। दोस्तों यहाँ पे एक काम आप और भी कर सकते हो, अगर आपका ये कोई एक्स्ट्रा माउस आपके पास पड़ा हो तो यहाँ पे इसको डी सोल्डर करके आप ये चेंज भी कर सकते हो, लेकिन मैंने इसको डी सोल्डर नहीं किया और इसके बटन को ही मैंने यहाँ पे रिपेयर करने की कोशिश की है। तो चलिए इसको पैक करके देखते हैं और चेक करते हैं कि ये काम करेगा कि नहीं।
दोस्तों अगर आप इसको ध्यान से सुनो तो आपको क्लिक की आवाज़ आएगी। देख, मैं आपको थोड़ा माइक के पास ले जाके इसको सुनाने की कोशिश करता हूँ। ये है लेफ़्ट साइड का बटन और ये है राइट साइड का बटन। थोड़ा सा डिफरेंस है साउंड में। तो देखते हैं इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है इसमें। तो ये तो चेक करने के बाद ही पता चलेगा। तो फटाफट इसको इस पर लगा लेते हैं। चलिए एक बार बैटरी ही लगा के चेक कर लिया जाए। यस दोस्तों, ये अब काम करने लग गया है। अभी मैं आपको इसको पूरा क्लोज़ करके फिर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ।
Audio Jungle.
तो चलिए दोस्तों, अब इसमें हम बैटरी डाल के चेक करते हैं कि ये काम करेगा कि नहीं। तो इसको हम ऑन करते हैं यहाँ से। तो ये ऑन हो चुका है। इसका बैक कवर हम लगा देते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हो कि लेफ़्ट क्लिक अब सही से काम कर रहा है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आ रही है। मेरा थोड़ा कंप्यूटर स्लो है, इसकी वजह से थोड़ा लेट रिस्पॉन्ड हो रहा है, लेकिन ये सही से काम कर रहा है। और मैं अब इसको रिसाइकल बिन को क्लिक करके दिखाता हूँ। ये आराम से ओपन हो गया।
तो दोस्तों देख पा रहे हो कि ये सही से काम कर रहा है। इसको हम ड्रैग भी करके देख लेते हैं। ये इजीली फाइल को ड्रैग कर रहा है, फाइल को मूव भी कर सकते हैं। लेफ़्ट क्लिक ईजिली काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। तो दोस्तों इस तरीके से हमने अपने लेफ़्ट क्लिक को रिपेयर कर लिया और
Audio Jungle.
Mouse भी हमने अपना बचा लिया। तो अब ये सही से काम करेगा। तो अब नया माउस लेने की हमको अब ज़रूरत तो नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.